आप सभी को छटी की बहुत बहुत शुप कामना है दोस्तों और मैंने अपने लड्डू गोपाल जी को जूले में बिठा दिया है और थोड़ी से फूल लगाए हैं मैंने और जूली की डेकोरेशन मैंने उतारी नहीं थी इसलिए छटी के लिए कि मैं इनको दुबारा जूल कि देखें कितने सुन्दर लग रहे हैं मासून जैसे बच्चे और अभी मैं इनको थोड़ा से दूद पिलाओंगी कि यह कि अईड़ा हैं कि रड़ 00,000 जैसे बच्चे में रच्राइबा हैं कि यह वीर आट रहे हैं कि यह कि अजयन हैं यह अम nhấtी जैसे बच्झाव में रहे हैं कि यह विर दूट बही है हैं दोस्तों, अब मैं आपको हमारी छटी की थोड़ी सी तैयारी दिखा देती हूँ, उसके बाद हम भोग लगाएंगे तब मिलते हैं आज मैंने कड़ी बनाई है छटी के लिए बड़ो को काल जेकी और अभी कड़ी में उबाल नहीं आया है इसको मैंने मैं पूरा प्रोसेस तो नहीं लिखा पाई है मैंने किस तरीके से इसको छोका है बिना प्याज के बनाई है आज में थोड़ा सा राई सरसो सूखी लाल मिर्च थोड़ा जीरा थोड़ी एजवाइन और हल्दी नमक मिर्च इन सबसे मैंने इसको छोब दिया और मैंने इसमें मखाने डाले हैं थोड़ा सा उबाला जाए तो मैं इसमें पकोड़े डाल दूँगी थोड़ा सा मेरा पिछे नाज पहला हुआ है देखिए हमारी कड़ी में उबाला गया है मैं इसमें पकोड़े डाल दूँगी जो मैंने बनाए है अब इसको हम अच्छे से पकने नेगे कड़ी को काफे देर तक तो अब हमारी कड़ी बनकर एकड़न तयार है दोस्तों अब हम लगड़ी गपाल जी को भूग लगाएंगे गैस में बनकर दूँगी और अब हम भूग लगाएंगे कड़ी चावल का भूग लगा देते हैं में अ favor डोपाल जी को दोपैर हो चुकी है वैसे थो डोपैर में ही छोटी मनाई जाती है घोपाल जी की तो अब हम भूग लगा देते हैं तो दोस्तों यही हमारा चोटा सा चटी उपसब था अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न बुलें थैंक यू, हरे कृष्णा, बाई बाई